हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक ई कॉमर्स वेबसाइट मैनेज करते हैं या फिर आप जो है एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने WooCommerce के एम्प्टी कार्ट के बटन को जो Return to Shop बटन होता है उसके यूआरएल को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं, जैसे ही दोस्तों मैं अपने कार्ट को जो है एम्प्टी करता हूँ, मतलब जो है प्रोडक्ट रिमूव करता हूँ अपने कार्ट में से, तो मुझे जो है कुछ इस तरह का पेज दिखाई देता है, जहाँ पर दोस्तों एक नीचे बटन दिया जाता है जिसमें लिखा होता है Return to Shop. जैसे ही दोस्तों मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो जो मेरा डिफॉल्ट शॉप पेज है वो ओपन हो जाता है, जहाँ पर मेरे जितने भी वेबसाइट पे प्रोडक्ट्स हैं वो शो करने लगते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ मेंबरशिप प्लान्स और मेरे अदर प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन दोस्तों मैं चाहता हूँ कि मैं जो मेंबरशिप प्लान है वो यहाँ पर शो ना करे। मतलब दोस्तों मेरा जो डिफॉल्ट यूआरएल है शॉप पेज का वो मैं यहाँ पर जो है चेंज करना चाहता हूँ। जैसे ही दोस्तों इस बटन पर कोई क्लिक करे तो दोस्तों आप जो है कैसे करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपनी वेबसाइट के लिए जो है प्रीमियम वर्डप्रेस थीम्स plugin या फिर टेम्पलेट परचेस करना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं G P L for you dot com website पर, जहां पर दोस्तों आपको काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आप जो है प्रीमियम टेम्पलेट परचेस कर सकते हैं, जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो दोस्तों return to shop page button के यूआरएल को चेंज करना बहुत ही आसान है। इसके लिए दोस्तों हम जो है अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको लेफ्ट हैंड साइड में अपीयरेंस में जाना है। अपीयरेंस में जाने का दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा theme एडिटर, इस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों हम जो है यहाँ पर theme एडिटर पे क्लिक करते हैं। इसमें दोस्तों राइट हैंड साइड में आपको एक ऑप्शन है सिलेक्ट theme, जो भी theme आप यूज़ कर रहे हैं वो theme आप सिलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली दोस्तों हम अपने वीडियोस में और वेबसाइट पर जो है woodmart theme यूज़ करते हैं, तो हमने यहाँ पे जो है woodmart की चाइल्ड theme सिलेक्ट करके रखी है। इसका दोस्तों आपको यहाँ पे चाइल्ड theme में जाना है। चाइल्ड theme में जाने के बाद आपको यहाँ पे चाइल्ड theme की function dot P H P file, इस पर आपको क्लिक करना है, मतलब इस फाइल को आपको सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों हम जो है function dot P H P file पर सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने का दोस्तों आपको यहाँ पे बॉटम में एक कोड ऐड करना है। तो कोड ऐड करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको G P L for you dot com website पे जाना है। बॉटम में अगर दोस्तों आपको आएंगे यहाँ पर दोस्तों आपको एक ब्लॉग सेक्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने का दोस्तों आपको यहाँ पे जो है वूचैम्प डॉट कॉम वेबसाइट खुल जाएगी। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट वूचैम्प डॉट कॉम वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है पहला ब्लॉग मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ how to change WooCommerce return to shop page U R L, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने का दोस्तों आपको यहाँ पे बॉटम में आना है और आपको यहाँ पे एक छोटा सा कोड मिल जाएगा, इस कोड को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने का दोस्तों ये कोड आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इसका दोस्तों जो भी आप यूआरएल देना चाहते हैं वो यूआरएल आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो दोस्तों मैं अपनी जो है कैटेगरी का एक यूआरएल यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे ऑल आइटम्स का जो हमारा मेन कैटेगरीज है उसके यूआरएल को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। अगर दोस्तों आप जो है कोई दूसरा यूआरएल ऐड करना चाहते हैं अपने हिसाब से, जैसे कि होम पेज का या फिर कोई दूसरा यूआरएल, वो भी आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये यूआरएल आपको यहाँ पर पेस्ट करने के बाद इसको आपको जो है अपडेट कर देना है। तो इस फाइल को जो है अपडेट कर देता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों हमारी फाइल अपडेट हो चुकी है, चलिए हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके एक बार देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों हम अपने कार्ट में एक प्रोडक्ट ऐड करते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है वेबसाइट यूआई पे क्लिक करता हूँ।
वेबसाइट यूआई पे क्लिक करने के बाद दोस्तों कोई एक जो है प्रोडक्ट हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं हमारे कार्ट में। तो जैसे कि दोस्तों हमारा एक प्रोडक्ट जो है ऐड हो चुका है। अभी दोस्तों इस प्रोडक्ट को हम जो है रिमूव करते हैं टेस्ट करने के लिए। तो मैं यहाँ से जो है प्रोडक्ट को रिमूव करता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों हमने अपने कार्ट के प्रोडक्ट को रिमूव कर दिया है। अभी दोस्तों हम जो है return to shop page button पर क्लिक करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारा जो अभी पेज ओपन हो रहा है वो ऑल आइटम जो हमने यूआरएल दिया था वो पेज ओपन हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप भी अपनी वेबसाइट की Return To Shop page के यूआरएल को जो है चेंज कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ ही सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, because इस तरह के वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.